पभुडांग जी, हमारे कैंडिडेट्स, गोविन सिंग राजपूत जी, चोबे जी, हर्ष यादव जी, कमलेश साहू जी, शशी कठोरिया जी, सुरेंदर चंदारी जी, एनस्यू आई, यूथ कॉंग्रेस, महिला कॉंग्रेस, सेवा दल, और कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब कारे करता, बाईयों और बेहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहाद दिल से बहुत-बहुत स्वागत, गर्मी का समय है, आप दूर-दूर से आए, हमारी बात सुनने आए, इसके लिए दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद, देश के सामने, और मद्यप्रदेश के सामने, बहुत सारी समस्याएं हैं, मगर दो समस्याएं सबसे जरूरी हैं, सबसे पहला, और शायद सबसे जरूरी बात, हिंदुस्तान के युवाओं को, और मद्यप्रदेश के युवाओं को, रोजगार देने की बात, देश में आप कहीं भी चले जाएए, जहां भी आपको बीजेपी की सरकार मिलेगी, स्टेट्स में चले जाएए, और सवाल पूछे, युवाओं से सवाल पूछे, क्या करते हो, और आपको एक सेकंड में जवाब मिलेगा, कुछ नहीं करते हैं, हाथ ऐसे करते हैं कहते हैं, कुछ नहीं करते हैं, मोधी जी ने वाइदा किया था, दो करोड युवाओं को हर साल रोजगार देंगे चाइना की सरकार 24 गंटे में 50,000 युवाओं को देती है नरेंद्र मोधी जी की सरकार, मेक इन इंडिया, स्टार्ट अप इंडिया अलग-अलग प्रोग्राम्स के बाद 24 गंटे में सिरफ 450 युवाओं को रोजगार दे पाती मध्यप्रदेश में 35, 35,000,000 बेरोजगार युवाओं है और पिछले दो सालों में बेरोजगारी दुगनी हो गई है 2000 प्रतिशद सुइसाइड युवाओं के सुइसाइड रेक में बढ़ा हुआ है मगर हमारे जो चीफ मिनिस्टर है, मध्यप्रदेश के चीफ मिनिस्टर है रोजगार के बारे में और उनके रोजगार के रेकॉर्ड के बारे में कुछ नहीं बोलते है गोशनाई करते रहते हैं, हजारों गोशनाई की हैं मगर चीफ मिनिस्टर आपको ये नहीं बताते कि 2018 में 700 पियन की पोश्ट के लिए 3 लाख मध्यप्रदेश के युवाव ने अप्लिकेशन बड़ी थी मध्यप्रदेश के चीफ मिनिस्टर आपको ये भी नहीं बताते कि एक लाख सरकारी पोश्ट खाली पड़ी है 40,000 टीचर की पोश्ट खाली पड़ी है 18,000 स्कूलों में सिर्फ एक टीचर है मध्यप्रदेश के चीफ मिनिस्टर आपको ये भी नहीं बताते कि मध्यप्रदेश के स्कूलों को और हस्पतालों को शिक्षा के सिस्टम को और स्वास्त के सिस्टम को मध्यप्रदेश सरकार ने अमीर से अमीर लोगों के हवाले कर दिया है प्राइबेटाइज कर दिया है मोधी जी आते हैं पंद्रा लाग का वाइदा करेंगे दो करोर युवाओं का वाइदा करेंगे मगर अपने भाशन में अपना रेकॉर्ड पिछले साड़े चार साल का रेकॉर्ड हिंदुस्तान में कितने युवाओं को उन्होंने रोजगर दिया उसके बारे में एक शब्न नहीं बुलते है यहां बहुत सारे युवाओं करें मैं आपसे पूछना चाहता हूँ मोधी जी ने आपसे वाइदा किया था और यह आपकी जिंदगी का आपके भविश्य का सवाल है यह मामूली सवाल नहीं है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ मध्यप्रदेश की सरकार ने इस भीड में कितने युवाओं को पिछले पंदरा साल में पिछले चार साल में रोजगर दिया हाथ उठा के दिखा दो देखिए एक हाथ नहीं उठा यहाँ पर एक हाथ नहीं उठा मतलब शिवराज चौहान जी ने एक व्यक्ति को एक युवा को रोजगा नहीं दिया है कॉंग्रेस पार्टी आएगी तो युवाओं के लिए हम दो तीन चीज एक दम करेंगे पहला काम जो मैंने सरकारी पोस्ट की बात की जो आज खाली पड़े हुए है उनको हम भरने का काम करेंगे और मध्यप्रिदेश के युवाओं को सरकारी रोजगार देंगे चाहे वो टीचर की बात हो प्रोफेसर की बात हो सरकारी करमचारी की बात हो जो भी पोस्ट खाली है उन सब पोस्ट को हम भरके दिखाएंगे मध्यप्रिदेश में दो लाख कॉंट्राइट इम्प्लोईज है दो लाग कॉंट्राइट इंप्लॉईज है और दुख की बात है कि इनको कम पैसा मिलता है और इनको यह नहीं मालूम होता है कि कल इनके पास रोजगार होगा या नहीं यह लोग काम करते हैं और पूरा का पूरा फाइदा मद्य प्रदेश के सबसे अनीर 10-15 बिजनिस वालों को जाता है तोरी सी में किसानों की बात करना चाहता हो किसानों की बात करना चाहता हो शिवराज जी ने पिछलो 15 साल किसान की मदद नहीं की नरेंड लमोधी ने सारे चार साल में तीन लाख पचास हजार करोर रुपया हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों का बात किया है तीन लाख पचास हजार करोर रुपया मतलब मंद्रेगा को चलाने में 35,000 करोर रुपय लगते है देश में करोर लोगों को रोजगार देने के लिए 35,000,000,000,000,000 रुपय मन्रेगा में लगा उससे दस गुना जादा पैसा नरेंद्र मोदी जी ने चुने हुए अपने 15-20 उद्योग पतियों को दिया है मैं नरेंद्र मोदी जी के ओफिस में किया सोयम गया और उनसे मैंने एक सवाल पूछा मैंने कहा नरेन पर मोदी जी एक बात बताईए आपने 3 लाग करोर रुप्या 15-20 लोगों का माद किया आप किसान से बोनस चीनते हो उसको आपने सही दाम देने का वाइदा किया उसको आप सही दाम नहीं देते हो MSP नहीं देते हो बारेश होती है उला गिरता है आप उसको मुआर्जा नहीं देते हो हम जमीनी अनिकरन बिल लाए उसकी जमीन की रक्षा के लिए लाए उसको आपने रद करने की कोशिश की तीन बार आपने उसको पार्लिमेंट में रद करने की कोशिश की तो मोदी जी आप हमें बताईए आप किसान का कर्जा माफ क्यों नहीं करते हो बाई और बेनों मेरे सवाल का जवाब मोदी जी नहीं दिया मोदी जी ने ये भी नहीं का हाँ किसानों की बहुत बड़ी समझ से आए हाँ हमें उन्हें बोनस देना चाहिए मदद करनी चाहिए उनके साथ खड़ा होना चाहिए ना एक शब नहीं बुला मगर तीन लाग पचास हजार क्रोर रुपया हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों कर्जा माफ किया और बाई और बेनों अभी बारा लाग करोर रुपया बचा है और नरेंडर मोदी जी बारा लाग करोर रुपया आस्ते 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 इन सबसे बड़े उद्योग पतियों का माफ करेंगे करनाटक में चुनाव था पंजाब में चुनाव था मैंने ये बात वहीं भी कही मैंने कहा गी देखिए अगर पंजाब में नरेंडर मोदी की सरकार कर्जा माफ करने को त्यार नहीं है तो जैसे ही पंजाब में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी दस दिन के अंदर कर्जा माफ हो जाएगा फिर मैं करनातक गया चुड़ा उठा वोई बात मैंने वहाँ गई नरेंद्र मोदी करोल लाकों करोल रुपय माफ कर सकता है किसानों को एक रुपया नहीं माफ कर सकता करनातक में कॉंग्रिस पार्टी के सरकार आएगी दस दिन के अंदर करनातक में किसान का कर्जा माफ हो जाएगा अब आप पंजाब में लोगों को जानते हो बैंगलोर में करनातक में आप लोगों को जानते हो मध्योप्रदेश से यहां रोजगा नहीं मिलता है तो आपके लोग पंजाब जाते हैं बेंगलोर में काम डूनने जाते हैं योगा जाते हैं तो आप करणाटक में पंजाब में किसी से भी एक सवाल पूछे उनसे कहीए राहूल गांदी आया का मध्यप्रदेश राहूल गांदी ने हमाए कहा कि दस दिन के अंदर पंजाब में करनाटक में कॉंग्रेस पार्टी ने करजा माँ किया क्या राहुल गांदी सच बोल रहा था या जूट और आपको जवाब मिल जाएगा तो मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ मद्यों प्रदेश के किसान को देना चाहता हूँ बाईयों और बहनों यहां कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आने वाली है और उस सरकार के आने के बाद दस दिन के अंदर ग्यारा दिन नहीं लगेंगे दस दिन के अंदर मध्यो प्रदेश के किसानों का कर्जा माफ हो जाएगा मगर हम वहां नहीं रुकेंगे मैंने ये बाद चत्तिसगर में भी कही और मैं यहां भी कहना चाहता हूँ आज आप किसी भी प्रदेश में चले जाएए और वहां पूछिए देश को भोजन कौन सा प्रदेश खिलाता है और दो सेकंड में आपको जवाब मिलेगा देश को भोजन पंजाब और हरियाना खिलाते हैं मैं चाहता हूँ और हम सब चाहते हैं कि पात साल बाद जब मध्यप्रदेश का युवा रोजगार ढूनने नहीं मगर टूरिजम के लिए करना तक जाए पंजाब जाए कहीं और जाए और सवाल पूछे भहिया बताओ देश को भोजन कौन सा प्रदेश खिलाता है दो सेकंड में जवाब मिले मध्यप्रदेश 36 गर देश को भोजन किलाते हैं अब यह सपना है यह सपना है और इस सपने को पूरे करने के लिए मिलकर हमें काम करना पड़ेगा कॉंग्रेस पार्टी की असरकार आएगी तो हम मध्यप्रदेश को क्रिशी हिंदुस्तान के क्रिशी का सेंटर बनाने का काम शुरू कर देंगे अब आप मुझसे पूछोगे यह काम कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ आज यहां पर आप सोया भी नुगाते हूँ सही बात है सही बात है सोया भी नुगता है यहां ठीक है यहां पर पास में अलग-अलग डिस्ट्रिक्स में अलग-अलग लोग चीजे लुगाते हैं कोई फल उगाता है कोई गेहू उगाता है कोई सोया भी उगाता है कोई सबजी उगाता है तमाटर अलग-अलग सबजिया आज आप सबजियों को फल को अनाज को बंदी में जाके बेचते हो नरेन मोदी जी आपको सही दाम नहीं दिलवाते हैं कि आपको बटकना पड़ता है कि अंत में आपको वहां सही दाम नहीं मिलता है कि कॉंग्रेस पार्टी के सरकार आएगी हर डिस्ट्रिक्ट में हर ब्लॉक में हम फूट प्रोसेसिंग का कार खाया लगा देंगे अब कार कहले है क्या होगा आप सीधा जाके सोया बीन अपना सोया बीन सीधा जाके आप कार खाने में दोगे और कार खाना बोपाल में नहीं होगा पंजाब में नहीं होगा हर्यानों में नहीं होगा यहां इस डिस्ट्रिक्ट में आपके खेट के बिल्कुर पास में होगा तो आप सीधे जाके अपना सोया बीन टमाटर आलू जो भी आप ऊगाते हो आप कार खाना में जाके बेचोगे आपको सही दाम मिलेगा और अगर आप आलू ऊगाते हो तो आलू कर्स बनाने वाला कार खाना आपके पास बनाए जाएगा अगर आप सोया भी नगाते हो तो सोया भी इनके तेल बनाने कार खाना आपके पास लगाए जाएगा आप सिर इला रहे हैं मैंने सही बात बोली न इस से मध्यव प्रदेश के जो किसान है उनको अपनी मेहनत का फल मिलेगा आज आपकी मेहनत का फल आपको नहीं मिलता है आज आपसे वो छीन लिया जाता है ब्रश्टचार में छीन लिया जाता है और आपको नहीं मिलता है कॉंगरेश पार्टी की सरकार आपको अपनी मेहनत का फल डायरेक्टली आपके बैंक अकांग में आपके जेब में पैसा डाल कर दिलवाएगी तो इसी बात मैं बरश्टचार की करना चाहता हूँ नरेंदर मोधी आते हैं बरश्टचार की बात करते हैं पहले करते थे मैंने गल्ट बोला आज कल आप उनका बाशन सुनिये उनके बाशन में बरश्टचार की बात नहीं होती पहले बहुत होती थी 56 इंच की छाती है मुझे प्रदान मंत्री मत बनाओ मुझे चोकिदार बनाओ बरश्टचार को मिटा दूँगा वाइदे होते थे मगर आज के बाशन में नरेल द्रमोदी ब्रश्टा चार्शब का पयोग नहीं करता तो आज यह नहीं कहता कि मुझे चोकिदार बनाओ क्योंकि अगर प्रदान मंत्री बोलेगा कि भाईया आपने मुझे चोकिदार बनाया तो जनता बोलेगी चोकिदार सिदा डारेक वो जवाब मिलेगा बाईय और बैलो नरेंदर मोदी जी ने हिंदुस्तान को हिंदुस्तान का इनफॉर्मल सेक्टर चलाता है हिंदुस्तान के चोटे दुकानदार चलाते हैं चोटे बिजनस वाले चलाते हैं किसान चलाते हैं युवा चलाते हैं मजदुर चलाते हैं हिंदुस्तान को काले धन वाले चोड नहीं चलाते हैं अगर यह देश आगे बरता है तो आपके बल पर बरता है नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी कि मैं आप से चोटा सा सवाल पूछना चाहता हूँ आप सब को चोटे दुकानदारों को स्मॉल मीडियम बिजनस वालों को किसानों को, मजदूरों को ये माताय बहनों को नरेंद्र मोधी जी ने लाइन में लगाया याद है आपको माताय आप भूल वही है आपको याद है कि आपको बैंक में खड़ा कि ये बैंक के सामने कड़ा गया था नरेंद्र मोधी ने आपको याद है याद है आपको सब को याद है चोटा सा सवाल जब आप बैंक के सामने खड़े थे तो उस लाइन में आपने हिंदुस्तान के चोरों को, निरव मोदी को, अनिल अंबानी को, मैउल चौक्सी को, काले धन वालों को देखा था? आपको एक दिखा? एक वहाँ पे सूप पहना हुआ, काले चश में तहला हुआ, अरग पती आपने देखा? ना एक अरग पती, एक काले धन वाला लाइन में नहीं था, लाइन में कौन थे? वो लोग थे जो एमानदार है वो लोग थे जो खेतों में काम करते है वो लोग थे जो छोटे दुकान चलाते है वो लोग थे जो छोटा सा बिजन चलाते हैं देश के युवाओं को रोजगा दिलवाते है नीरव मोदी 35,000 को रुपए चोरी करके ले गया जाने से पहले जाने से पहले मैउल चौक्सी जो उसका उसके साथ जो 35,000 तो रुपे ले गया उसने अरुन जेटली के बेटी के दाएं का काम में पैसा डाला विजे मालिया 10,000 तो रुपे लेके भाग गया जाने से पहले अरुन जेटली सी से पार्लिमंट डाउस में मिला क्या वो आपको नोट बंती वाली लाइन में देखे तो अगर ये मोधी जी काले धन की लड़ाई लड़ रहे है तो आप मुझे एक बात बताओ जब नीरभ मोधी भाग जाता है तो मोधी जी बागने देते है माली अब आज जाता है मोधी जी भागने देते है लाइन में आपको ख़़ा करते है और आप वाली लाइन में ना नीरभ मोधी दिखता है ना अरी लंबानी दिखता है ना मैं उल्चोपसी दिखता है बाईयो और बेनो अच्छी तरह सुन लो लोट बंदी से बड़ा गोटाला इस देश की हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ है और ये बात सावित हो जाएगी आने वाले समय में ये बात सावित हो जाएगी कि नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के गरीब से गरीब लोगों के जेव में हाथ डाल कर उनका पैसा निकाल कर हिंदुस्तान के 15-20 सबसे अमीर लोगों के जेव में डाला है मगर वहाँ नहीं रुके वहाँ नहीं रुके यूपिये की सरकार थी और ये बड़ी मज़़दार बात आपको बताने जा रहो यूपिये की सरकार थी लवा को विमान खरीदने थे यूपिये सरकार ने बनमोहन सिंग जी ने एंटिनी जी ने एर फोर्स को बता दिया देखिए ये जहाँ आपका है इसका प्रयोग आप करोगे देश की रक्षा करने के लिए आप इसका प्रयोग करोगे आप सिर्फ हमें दो बाते बता दो आपको कौन सा हवाईजाज चाहिए और किस दाम पे आप हवाईजाज ले ओगे एर फोर्स के लोगों ने आठ साल काम किया अलग अलग हवाईजाज टेस्ट किये उसमें राफवाईल हवाईजाज था यूरो फाइटर हवाईजाज था मिग हवाईजाज था सुकोई हवाईजाज था तेजस हवाईजाज था सब उन्होंने ट्राई किये अंत में आते कहते हैं राफाईल हवाईजाज सबसे बहतरी हवाईजाज है हिंदुस्तान की रक्षा के लिए इससे बैठर हवाईजाज नहीं यूपिया सरकार ने पूछा बहिया किस रेक्त ले रहे हो आप लोग एरफोर्स के लोगों ने कहा 526 करोर रुपे एक हवाईजाज के लिए 126 हवाईजाज यूपिया सरकार ने कहा शाबाश बहुत अच्छा रेक है आप जाके हवाईजाज खरीद लीजिए यूपिया सरकार चुनावारती है निकलती है मोधी जी आते है मोधी जी उन्ही एरफोर्स के लोगों बुलाते है बाचीद होती है मोधी जी फ्रांस जाते है फ्रांस में उनके डेलेगेशन में आने लंबानी जी जाते है और भाई और बेनो अब जो है आपको कह रहा हूँ मेरे शब्द नहीं है फ्रांस के राश्ट्रपती के शब्द है फ्रांस के रान एरोलोर्टिकल लिमिटेड सरकारी कंपनी और सवाई जाहस को बनाएगी उसकी कोई ज़रुरत नहीं है हवाई जाहस अनिलंबानी को बनाना है फ्रांस के राश्च्टर पती ने मीडिया को बता दिया कि नरेन मोधिची में कहा कि अनेर अम्मानी को कॉंट्राइट नहीं लिए तो भूल जाओ कोई कॉंट्राइट नहीं मिलने वाला भाई और बहनो जोकिदार ने बिना एरफोर्स के पूछे बिना रक्षा मंत्री के पूछे और ये मेरा बयान नहीं है रक्षा मंत्री का बयान है परिकर जी का बयान है कि उनसे नरेंद्र मोधी जी ने नहीं पूचा बिना रक्षा मंत्री के पूचे बिना एरफोर्स के पूचे नरेंद्र मोधी जी ने 30,000 करोर रुपए अनिल अम्बानी के जेब में डाले हैं बाई और बैनो इसलिए नरेंद्र मोधी अपने भाशन में चौकिदार शब नहीं प्रयोग कर सकता है क्योंकि चौकिदारी जरूर हुई मगर आपकी नहीं हुई अनिल अम्बानी की चौकिदारी हुई और नरेंद्र मोधी जी ने की और सिर्फ चौकिदारी नहीं की 30,000 करोर रुपए उनके जेब में डाल दिये चलो चलो दिल्ली से मध्य प्रदेश चलते है चलो दिल्ली से वापिस मध्य प्रदेश आते है शिवराज चोहां जी व्यापम गोताला व्यापम गोताले को Scam of century कहा जाता है century का सबसे बड़ा गोताला है 50 लोग मर गए बाइगाए रहां। शिक्षा ना पुरा system खदम कर दिया, नश्ट कर दिया, बरबाद कर दिया। मध्यो प्रदेश में जिसके पास पैसा नहीं थे हैं जो चुञ चीटिंग नहीं कर सकता है वह exam पास ही नहीं कर सकता है। शिवराज सिंग जी की देन है पूरा या पूरा पूरा शिक्षणा का सिस्केम उला दिया कोई जेल नहीं गया कि सब पूरा जानता है यह विए कम्स कैम में शिवन चौहान जी का क्या रोल है उनके परिवार के लोगों का क्या रोल है, पुरा मध्यप्रदेश जानता है, मध्यप्रदेश के सब युवा समझते हैं, जानते हैं, कि अगर आज मध्यप्रदेश में उनको रोजगार नहीं मिलता, अगर उनको एंजिनियर बना, अगर वो एंजिनियर नहीं बन सकते, डॉ और नहीं बन सकते तो उसमें एक बहुत बड़ा हाथ शिवराज चोहान जी का है क्योंकि उन्होंने मध्यप्रदेश को व्याप्म दिया कि दूसरा अधारण इट एंडिरिंग स्कैम कि तीन हजार कुरूर रुपए आप से छीन लिए गए सरकारी कॉंट्रेक्ट्स शिवराज चोहान जी के परिवार के मित्रों को जितने भी कॉंट्रेक्ट्स चाहिए उनको दे लेते हैं कोई कारवाई नहीं कोई जेल नहीं गया कोई सवा नहीं क्योंकि शिवराज चोहान जी चीफ मिनिस्टर बने हुए बैठे हैं नर्मदा स्कैम मिड़ दे मील स्कैम लिस्क बने हुई है किसी रिष्टदा को यहां फाइदा किसी दोस्त को वहां फाइदा किसी कालों को तोर सकते है शिक्षा के सिस्टम को निर्ष्ट कर सकते है पैसे के लिए तोड़े से फाइदे के लिए आज आपको कुपोशन का कैपिटल कहा जाता है लाकों बच्चे मद्या प्रदेश में भूके मर जाते है 29,000 बच्चे 29,000 बच्चे इस पिछले दो सालों में मरे है 2,21,000 मलेरिया के किस 8,000 डेंगू के केस 5,600 चिकन गुनिया के केस ये किसकी देन है पूरा पूरा स्वास का सिस्टम प्राइविट लोगों ये हाथ में कर दिया है आपको X-ray की जरूरत पढ़ती है MRI की जरूरत पढ़ती है 1000 रुपे पहले निकाल के किसी उद्योगपती के जेब में डालो बन स्कूल, व्यापम स्कैम, भाई और बहनों हम दो हिंदुस्तान नहीं चाहते हैं, अगर हमें दो हिंदुस्तान चाहिए होते, तो आजादी के समय हम दो जंडे लगा देते, एक बंदरा बीज उद्योगपति होगा जंडा, और दूसरा आम जंडा जंडा, हमें सिर्फ एक देश चाहिए, एक हिंदुस्तान चाहिए, और इस हिंदुस्तान में हमें नियाए चाहिए, अगर पंदरा लोगों का सारे तीन लाग करोर रुपर माफ हो सकता है, तो मध्यप्रदेश के किसान का भी कर्जा माफ हो सकता है और होगा, अगर पंदरा बेस उद्योगपती अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में, अच्छे कॉलिज में बेज सकते हैं, तो मध्यप्रदेश के किसान, मध्यप्रदेश के मजदूर, मध्यप्रदेश के छोक्टे लुकांदार भी अपने बच्चों को बहतर से बहतर स्कूल में भीज सकेंगे और अगर जब बड़ा उधियोपती बिमार होता है अगर वो अपने बच्चे को इलाज के लिए या अपने आपको इलाज के लिए हस्पताल ले जा सकता है तो मध्यप्रदेश के किसान भी अपने माता पिता के इलाज के लिए बेतर से बेतर हस्पताल में इलाज करवा सकते हैं ऐसा हिंदुस्तान हम आपको देना चाहते हैं और यह आपके बिना नहीं हो सकता है मैं आपको सीदा बता देता हूँ आप सोचोगे कि राहूल गांदी यहाँ है किसानों को तुफा दे रहा है, मैं कोई तुफा नहीं दे रहा हूँ यह आपका हक है, यह कॉंगर्स पार्टी आपको फ्री गिफ्ट नहीं दे रही है हमने पंजाब में किसान करजा माफी की, वो तुफा नहीं था, फ्री गिफ्ट नहीं था वog पंजाब के किसानों का पैसा था करनाद कि में हमने करदा माफी की वो गई तोफ़ा नहीं था, गिफ्ट नहीं था जैसे मोदी जी कहते हैं मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैंने किया किया ना ये सरव आपका है आपसे चोरी हो рitzer उरा है नरेन अमोदी जी मदद कर रहे हैं मैं आपको सीरा बदा देता हूँ तो जो आपका है वह आपको वातस देना चाहते हैं आपकी मज़्दूरी है आपका फून पसीना है और आपका हक है तो जो हम करेंगे आपके लिए करेंगे किसान का खर्दा माप होगा हर डिस्ट्रिक्ट में हर ब्लॉक में कार खाने लगेंगे और फूर्ट प्रोसेसिंग प्लान लगेंगे और किसान जो उगाता है जा के सीरा बेचेगा उसको जे उसके जेब में पैसा आएगा हाई क्वालिटी के सरकारी हस्पताल हाई क्वालिटी के कॉलिजेस हाई क्वालिटी के सरकारी कॉलिजेस और यूनिवर्सिटी मध्य प्रवेश की सरकार लगाएगी कैसे लगाएगी आपके पैसे के साथ लगाएगी आपके भविश्य के लिए लगाएगी हम किसी 15-20 उद्योक पतियों को नाम नहीं लेना चाहता हूँ मगर 15-20 उद्योक पतियों को आपका पैसा नहीं देना चाहते हैं ये फरक है हम में और उन में दूसरी बात सुन लीजिए मैंने आप बाचन सुन लीजिए पिछले 15 साल से मैं राजनेती में हूँ, मैंने आपसे जिंदगी में 15 लाग की बात नहीं की, मैं जूटे वाहिरे नहीं करता हूँ, मोधी जी आते हैं, जा जाते हैं, तीन-चार जूटे बात कर जाते हैं, यहाँ पे शिवराज चोहां जी गोशना कर देते हैं, 10-15, मैं कहा था, गरीबों को फाइदा पहुचाएंगे, मनरेगा हमने आपको दे दिया, बोजन का दिकार हमने आपको दे दिया, वियापन स्कैम, में RTI, पता कैसे लगा, राइट तू इन्फरमेशन, सूचना का दिकार, मोधी जी ने उसको खदम किया, गुजरात में, पुरे हिं चुनाओ के बाद आप देख लेना, आप देख लेना, चुनाओ के बाद दस दिन के अंदर, मेरी बात सुनने की कोई सवर्वत नहीं है, दस दिन के अंदर किसान का करजा माप हो जाएगा, ग्यारेंटी देके कह रहा हूँ, और ये भी सुन लो, ये भी सुन लो, अगर कॉ इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी है बहुत बहुत धन्यवाद हमारे प्रत्याशी है इनको आप जिताईए बारे बारे बहुमत से जिताईए और मध्यप्रदेश में मध्यप्रदेश की जंता की सरकार बनाईए किसानों की सरकार चोटे दुकानदारों की सरकार मजदू की युवाव के बहुशे की सबकार बनाए है दन्यवार नवस्काट जाहिए रहाल गादी रहाल कारी देश कने तरके साहो रहाल कारी युवावड़ी धरकार ये वाजी दालकार लाहा अलकादी किसान अम्मतिया लाहा अलकादी